नमस्कार, capital TV देख रहे हैं आप, मैं हूं आपके साथ पूजा। ब्रेकिंग नाउ में बड़ी खबर Bihar से आपको बता रहे हैं, जहां राजनीतिक हलचल काफी ज्यादा तेज है। Nitish Kumar का अगला कदम क्या होगा, इस पर सभी की निगाहें टिकी हुई है और ऐसे में अलग-अलग दलों की लगातार बैठकें भी जारी है। तेजस्वी यादव अपने मंत्रियों के साथ बैठक कर रहे हैं और RJD की तरफ से Nitish Kumar को ये अल्टीमेटम दे दिया गया है कि आखिर Nitish Kumar अपना स्टैंड क्लियर करे। तो Bihar से जुड़ी ताजा अपडेट आपको बताएंगे। मेरे साथ जुड़े हैं capital TV के editor in chief doctor Manish Kumar. क्या कुछ कहा जा रहा है RJD की तरफ से Nitish Kumar को लेकर?
देखिए, अभी अभी जो खबर आ रही है वो Patna के Raj Bhavan से। रिपब्लिक डे के दिन ये वहाँ का ट्रेडिशन है कि गवर्नर एक high tea के लिए पार्टी देते हैं और उसमें सारे लोग, सारे मंत्री, सारे वरिष्ठ लीडर्स जो है वो उसमें पहुंचते हैं। वहां एक अजीबोगरीब घटना घटी। गवर्नर साहब का चेयर है, इधर चीफ मिनिस्टर है और चीफ मिनिस्टर के बगल में डिप्टी सीएम है और सबके कुर्सी के आगे नाम लिखा हुआ होता है। तेजस्वी यादव का नाम लिखा हुआ था, लेकिन JDU के वरिष्ठ लीडर और Nitish Kumar के बहुत खासम खास अशोक चौधरी, वो एक मंत्री हैं, वो Nitish Kumar के बगल में आते हैं, उस कुर्सी पे बैठते हैं जहां पे तेजस्वी को बैठना था और वहां का उस चिट जो नाम लिखा हुआ था तेजस्वी का, उसको उठा करके फेंक देते हैं।
क्या समझा जाए?
अब अब ये मतलब उठा के फेंक दिया। ये टीवी कैमरे के ऊपर सारे लोगों के सामने वो जाकर के नीतीश के बगल में बैठते हैं। अशोक चौधरी सामने तेजस्वी का वो लगा हुआ है कार्ड कि ये सीट जो है तेजस्वी के लिए रिजर्व है, उसको उठा करके फेंका और वो खुद बैठ गए। और वो बैठे ही नहीं, उनके बगल में आकर के बैठ गए BJP के लीडर, नेता प्रतिपक्ष। और इतनी अच्छी से दोनों में, तीनों में बातचीत हो रही थी, वो बड़ा ही जो है संकेत, सांकेतिक रूप से जो है वो सारा कुछ हो रहा है। अब हुआ क्या, आपने ये high tea जो एक फॉर्मल फंक्शन है उसमें RJD के लोगों ने उसको बायकॉट कर दिया। एक दूसरी चीज जो खबर आ रही है, लालू यादव दनादन लगातार मीटिंग पे मीटिंग कर रहे हैं कि भाई क्या करना है, नहीं करना है, कैसे क्या करना है। और Nitish Kumar के कैंप से खबर आ रही है कि Nitish Kumar का गुस्सा सबसे ज्यादा लालू प्रसाद यादव और सोनिया गांधी के ऊपर है, क्योंकि वो जो है इनको लग रहा है कि पार्टी तोड़ने की कोशिश की जा रही थी लालू यादव के द्वारा। और मैं आपको बता दूं, जो सूत्र बता रहे हैं कि he was very serious, ये मांझी साहब से इनकी डील ऑलमोस्ट डन थी। वो तो कल रात नित्यानंद राय जो BJP के लीडर है वो मांझी साहब के घर गए और जितना जो डैमेज कंट्रोल था उसको किया।
लेकिन ये सब क्या चल रहा है कि मांझी के बेटे को डिप्टी सीएम का ऑफर देना, हालांकि वो ऑफर को ठुकरा दिया गया, लेकिन लालू के मन में क्या कुछ चल रहा है इस वक्त?
देखिए, लालू के मन में क्या चलेगा, लालू प्रसाद यादव तो परेशान है कि अब क्या करेंगे। पिछली बार यही गठबंधन चुनाव लड़ रही थी लोकसभा का 2019 में, उसके खिलाफ लालू यादव, लेफ्ट, कांग्रेस सारे लोग मिलकर लड़े थे। एक सीट 40 में से सिर्फ एक सीट जीत पाए थे लालू यादव को, वो भी सीट नहीं था। अब ये समझिए कि कितना बड़ा झटका कि आप तो देश में कौन प्रधानमंत्री होगा दूल्हा बनाने का कोशिश कर रहे थे, और आपकी जमीनी हकीकत यह है कि आपके पास लोकसभा में कोई सांसद नहीं है, आप एक भी सीट नहीं जीत पाए पूरे हिंदुस्तान में। तो ये तो उनके लिए चिंता का विषय है। लालू यादव को और चिंता इस बात को लेकर के है, ये सबसे गोल्डन अपॉर्चुनिटी था कि वो अपने बेटे को मुख्यमंत्री के रूप में बिठा सकते थे अगर Nitish Kumar राजी हो जाते। जो डील, जो करार था कि दो महीना हम साथ में रहेंगे, उसके बाद मैं प्रधानमंत्री के रेस में चला जाऊंगा। और, और जब देखिए, जब ये गठबंधन बना था तो यही बात नीतीश बाबू कहते थे कि अब हम लोगों का तो समय हो गया, अब नया जनरेशन, हमारे लड़के जो हैं वो सब जो है वो देखेंगे, आगे करेंगे। तो ये स्थिति पैदा हुई है।
एक खबर ये भी आ रही है कि कल शाम चार बजे BJP ने अपने विधायकों की बैठक बुलाई है। BJP की प्लानिंग क्या है?
देखिए, BJP का ऑलरेडी प्लान हो चुका है। बहुत ही कंफर्म सूत्रों के अनुसार मैं आपको बता दूं कि एक सप्ताह पहले ही तमाम विधायकों से समर्थन पत्र के ऊपर वो सिग्नेचर करवा लिया गया है। इससे पहले भी एक बैठक हुई थी। BJP बहुत ही ऑर्गेनाइज्ड पार्टी है, वो उनको लगा कि भाई पहले ही जो है सारे लोगों से सिग्नेचर करवा करके रख लिया जाए ताकि अचानक से कोई मूवमेंट हो तो कौन, कोई पूर्णिया में है तो कोई कहीं दिल्ली में फंसा हुआ है तो कोई मुंबई चला गया है, तो सबको इकट्ठा करना भी एक टेंशन होता है। तो पहले से वो समर्थन पत्र ऑलरेडी जो है वो तैयार है। और BJP के लीडर खास करके सुशील मोदी जो दिल्ली से भी Patna पहुंचे हैं, उन्होंने एयरपोर्ट में पत्रकारों को साफ-साफ बताया कि दरवाजा खुल गया है। जो Nitish Kumar के लिए BJP का दरवाजा बंद था वो दरवाजा खुल चुका है और जो केंद्रीय नेतृत्व जो भी फैसला करेगा, ये भारतीय जनता पार्टी के जो लीडर्स हैं जैसे विजय सिन्हा, उन्होंने साफ-साफ कहा कि ये जो है कि हमारी पार्टी जो भी करेगी वो हमको मंजूर है, जो भी फैसला। इसका मतलब BJP जो है दोनों हाथ फैलाकर Nitish Kumar को वेलकम करने को तैयार है। ये तो डन हो गया।
दरवाजा खुल गया, लेकिन एंट्री कब होगी?
देखिए, एंट्री जो हमारी जो जानकारी है वो आज इसलिए नहीं किया गया, ये काम आज ही हो जाता, बट आउट ऑफ रिस्पेक्ट कि भाई आज गणतंत्र दिवस है, ये राजनीतिक गतिविधियों से जो है आप वो, तो वो कल ये सारी चीजें होंगी,
तो ये जो खबरें आ रही है कि 28 तारीख को Nitish Kumar जो है वो शपथ लेंगे, उस पर मुहर लग जाएगी।
बिल्कुल लेंगे, क्योंकि ये सारी बातें ऑलरेडी Nitish Kumar जब पिछली बार गए थे, हम लोगों ने बाकायदा उस पर शो भी किया था, सारी दुनिया बता रही थी कि वो वहाँ पे जो है वीसी के अपॉइंटमेंट के लिए गए हैं, तो कोई बता रहा था कि नहीं नहीं वहाँ पे जो है बजट सेशन के लिए। हम लोगों ने सही सही जानकारी दी थी कि Nitish Kumar राज्यपाल से जाकर के बात करने के लिए गए थे कि अगर हमें अगर बदलना है, पल, पलटी मारनी है तो हमें कितना वक्त मिलेगा, क्या मिलेगा, नहीं मिलेगा, और उसके आधार पे ही सारी प्लानिंग की गई है। ऐसा लग रहा है जो टाइमलाइन है वो ये कि अब से कभी भी और मोस्ट प्रोबेबली कल फर्स्ट हाफ में Nitish Kumar वहां जाकर के इस्तीफा देंगे और इस्तीफा देने के बाद राज्यपाल Nitish Kumar को फिर से शपथ के लिए कहेंगे और BJP और JDU के लोग वहां राज्यपाल के सामने तमाम दस्तखत के साथ वो परेड कराएंगे और ये बताएंगे कि ये हमारे पास बहुमत है, हमें फिर से सरकार बनाने का मौका दिया जाए और Nitish Kumar को शपथ दिलाई जाएगी और उसके बाद असेंबली बुला करके उनको दो तीन दिन का टाइम दिया जाएगा और ये बजट सेशन जो शुरू हो रहा है उसके पहले ही ये लोग बहुमत साबित कर देंगे और इस दौरान लगातार जो है वो बयानबाजी होगी। अब देखना ये होगा
हालांकि Nitish Kumar के इस एक्शन को लेकर विपक्ष में भी हड़कंप मच गया है। इंडिया गठबंधन के एक एक नेता भी अब इस पर बयानबाजी कर रहे हैं। अखिलेश यादव कह रहे हैं कि विपक्ष में रहते तो उनको पीएम बना दिया जाता।
भाई बनाया क्यों नहीं, बनाया क्यों नहीं?
जी।
अभी आप जो है ये कह रहे हो कि पीएम बना दिया जाता, संयोजक बना दिया जाता, ये कर दिया जाता, वो कर दिया जाता। छह महीने से तो सीट किसको कौन कितने सीटों पर लड़ेगा, जब आप ये तय नहीं कर सकते, आप कोई कैंपेन तय नहीं कर सकते, आप लोगो तय नहीं कर सकते, झंडा तय नहीं कर सकते, और आप भाषण दे रहे हो कि उनको प्रधानमंत्री, भाई प्रधानमंत्री तुम बनाओगे, उत्तर प्रदेश में कितनी सीटें तुम्हारे पास आने वाली है उससे मुखिया भी तय कर पाओगे जो देश का प्रधानमंत्री कौन होगा। ये लोग, ये बड़बोलेपन की वजह से ही ये विपक्ष का ये हाल हुआ है। ये राहुल गांधी, सोनिया गांधी, ये बड़बोले हैं, जमीन पे काम नहीं करना है इनको। ये लोग अपने पिता के कमाई पे, बाप के कमाई पे, दादा के कमाई पे ये लोग राजनीति कर रहे हैं। इसके अलावा इनको आता क्या है? पांच सीटें आ जाए अखिलेश यादव को तो वो तय करेंगे। ठीक लालू तय, लालू यादव की स्थिति क्या है? जीरो सीट, लोकसभा में जीरो सीट, और वो देश का प्रधानमंत्री तय कर रहा है। पब्लिक को आप लोगों ने बेवकूफ समझ रखा है, पब्लिक को आप लोगों ने बेवकूफ समझ रखा है। भाई क्यों है ये भारत जोड़ो न्याय यात्रा राहुल गांधी का वो बंद हो गया?
क्यों वहां टीएमसी के लोग सड़क पे आकर के कह रहे हैं कि नॉट वेलकम इन बंगाल? बड़े अजीबो गरीब स्थिति है। आपकी गलती, छह महीने पहले Nitish kumar ने सारे लोगों को इकट्ठा किया, वो यहां तक गए कि सारे लोग अपनी अपनी पार्टियों को डिसॉल्व करके एक सोशलिस्ट पार्टी बनाते हैं, जनता दल परिवार फिर से शुरू करते हैं, तब तो आपने Nitish kumar को भगा दिया। यही अखिलेश यादव सबसे पहले Nitish kumar के प्लान को रिजेक्ट करने वाले ही अखिलेश यादव। अब उन्होंने फिर भी इकट्ठा किया, आपने उनकी बेइज्जती शुरू कर दी। भाई बेंगलोर में मीटिंग छोड़ के वो चले आए बाहर।
लेकिन ये बेइज्जती तो Nitish kumar की भी है कि एक बार वो फिर से पलटी मारेंगे।
देखिए, Nitish kumar के लिए ये, ये उनका खेल है, ये उनका खेल है, ये उनका सर्वाइवल टेक्निक है, ये उसके लिए जाने जाएंगे इतिहास के पन्नों में जो है स्वर्णिम अक्षर में नाम लिखा जाएगा। अगर हिंदुस्तान की राजनीति में कोई हाइड्रा है, हाइड्रा चलता है ऐसे उलट उलट के, अगर कोई हाइड्रा है तो वो Nitish kumar हैं। भारतीय जनता पार्टी की भी परेशानी यह है कि एक डिस्क्रेडिटेड आदमी के साथ आप हाथ मिला रहे हो, उसका भी नुकसान होगा। तो कई सारी चीजें हैं, लेकिन हमें तो जो जमीन पे हो रहा है वो हम आपको बता रहे हैं। लेकिन bihar में जाकर के ये Nitish kumar ने जो पलटी मारी है उसको लेकर के bihar की जनता क्या बताती है वो भी हम आप लोगों को बताते रहेंगे।
जी धन्यवाद सर अपडेट के लिए। तो पलटी मारने के लिए एक्सपर्ट जाने जाने वाले Nitish kumar एक बार फिर से पलटी मारने की पूरी तैयारी कर चुके हैं। जबरदस्त सियासी हलचल bihar में तेज है, लगातार बैठकों का भी दौर जारी है। इसी बीच कल BJP के विधायकों की अहम मीटिंग होगी, तो वहीं तेजस्वी यादव अपने मंत्रियों के साथ बैठक कर रहे हैं और बताया जा रहा है कि कल Nitish kumar इस्तीफा दे सकते हैं और 28 तारीख को शपथ ग्रहण का आयोजन भी रखा गया है। इस बड़ी खबर में मेरे साथ फिलहाल इतना ही। कैमरा पर्सन रवि के साथ मैं पूजा, capital TV.